हेलो दोस्तों, visual arts with Vinny में आपका स्वागत है। अ, दोस्तों, आप लोग अपना नेट का एग्ज़ाम दे चुके होंगे, मतलब जिनने इस अटैम्प्ट में भरा था उनका नेट का एग्ज़ाम फिफ्थ ऑफ नवंबर को हो गया होगा और उसकी आंसर की भी visual arts की मैंने शेयर कर दी है, तो आप लोग देख लीजिएगा एंड उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगर नहीं आप लोगों ने देखा है तो। और पेपर वन की भी मैं जल्दी लेके आऊँगी। पर आज हम लोग क्या लेके आए हैं, वही हमारा पुराना western art जो हमने स्टार्ट किया था नेट की एग्ज़ाम के लिए। मैं माफ़ी चाहती हूँ कि हम उसको कंप्लीट नहीं कर पाए हैं वेस्टर्न को, लेकिन जहाँ से हमारी कहानी ख़त्म हुई थी हम वहीं शुरू करेंगे, क्योंकि नेट की एग्ज़ाम अगली जो आएगी, जो लोग भी भरेंगे उन लोग के लिए कोर्स कंप्लीट कर देंगे अपन, ठीक है। तो रोमनस की कला को देखेंगे, बाइजेंटाइन हम लोग देख चुके हैं दोस्तों, उसका previous वीडियो आपको लिंक मिल जाएगी। नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बाकी वीडियोस भी ज़रूर देखें, ठीक है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो लोग आप लोग में से जुड़े हुए हैं और बिल्कुल देख रहे हैं, एग्ज़ाम हो गई है और अगर किसी को मतलब आंसर की इससे भी ये है कि मार्क्स कम बन रहे हैं, निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसी एग्ज़ाम्स एक बार में क्लियर नहीं होती है। सेकेंडली, अगर हम एक से दूसरी बार एग्ज़ाम देते हैं तो हम ज़्यादा पढ़ते हैं और ज़्यादा नॉलेज गेन करते हैं, तो प्लीज़ पॉजिटिव रहिए। अगर नहीं भी होता है, इस बार कट ऑफ क्लियर नहीं हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत टाइम है हमारे पास, हम आराम से कर सकते हैं, पढ़ते रहेंगे तो प्रैक्टिस रहेगा और आगे आप लोग ज़रूर सक्सीड होंगे। कितने नेट वाले हैं जो जेआरएफ नहीं बन क्लियर कर पा रहे, उन्हें भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा खासा लिमिट रहता है ना, ट्वेंटी एट ईयर्स रहता है और गर्ल्स के लिए तो और रिलैक्सेशन रहता है। तो आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लीजिए और जैसे अपनी मेहनत कर रहे हैं और करती रहिए। और जिन लोगों का हो रहा है उनको मेरी तरफ से अभी से बहुत सारी बधाई, ठीक है। तो अब हो गया आज का ज्ञान। आपकी पेपर, आप लोग को पता है मैं, मैंने कि पुराना ही नेट एग्ज़ाम ही दिमाग में रह रहा होगा, बट हमें आगे बढ़ना है और आगे जो टॉपिक्स हैं वो भी पढ़ने हैं जो छूट गए, तो हम आज शुरू करते हैं। तो रोमनस की कला क्या थी वो देखना है। बाइजेंटाइन पूरा कहानी देख चुके हैं, कैसे कैसे सुंदर सुंदर आर्टवर्क्स थे वहाँ पे, murals हों, मोज़ेक्स हों, बेसिलिकाज हों, है ना, architectures, सब कुछ हम लोग बाइजेंटाइन में बहुत अच्छे से देख लिए। और अब जो है उसके बाद का पीरियड जो रोमनस्क पीरियड बोलते हैं, वो वाला टाइम हम लोग देखते हैं, ठीक है दोस्तों। तो देखते हैं, चलिए। 500 से 1000 ईस्वी, हम ईस्वी के टाइम में आ चुके हैं, कि अवधि में पूरे यूरोप में अराजकता का शासन था, ठीक है। पूरे यूरोप में हम जैसे जो एनार्की रीजन था, एनार्की शासन था, वो पूरा था। रोमन साम्राज्य के पतन के कारण, रोमन साम्राज्य जब पत, का मतलब गिरे थी, पतन हुई थी, कुछ बर्बर जातियों ने यूरोप में अपना शासन लागू कर दिया था, इसलिए इसने एक ऐसी स्थिति पैदा कर दी थी जहां शांति, स्थिरता आवश्यक, शांति, स्थिरता आवश्यक पूर्व आवश्यकताएं या राजनीतिक और सामाजिक समृद्धि नहीं है। इस युग को यूरोपीय युग के अंधकार युग के रूप में भी जाना जाता है। मींस वो टाइम आ गया था दोस्तों, देखिए, जहाँ पे शांति, एक स्थिरता, स्टेबिलिटी जिसे बोलते हैं, आवश्यकताएं और राजनीतिक और साम्राज्यिक समृद्धि नहीं थी, और इसी पीरियड को हमने अंधकार पीरियड बोला था। मींस एक तरह से किसी का ज़्यादा शासन नहीं था, कोई स्टेबिलिटी नहीं थी, जिसको जो करना है वो करो, उस टाइप की चीज़ हो गई थी, है ना। किस समय? ये इस समय पे 500 से 1000 ईस्वी के समय अंधकार युग कुछ जगह पे, ठीक। अब क्या होता है, यूरोपीय महाद्वीप में 11वीं से 12वीं शताब्दी के दौरान जिस तरह की कला का उदय हुआ, देखिए हाँ हजार ईस्वी है ना, नाइन्थ सेंचुरी, अपन क्या देख रहे हैं इसमें कि जो 11वीं और 12वीं मतलब इलेवेंथ और ट्वेल्थ सेंचुरी का समय था, मीन्स हजार ईस्वी के बाद की बात बोल रहे हैं, तो उस समय का जो समय था कला का उदय हुआ, उसे romanesque art कहा, है ना। जब कोई कुछ स्थिरता नहीं थी, सब अपना अपना काम कर रहे थे, तो इस समय जो कला का उद्भव हुआ वो था हमारा romanesque art. विभिन्न प्रांतों की आवश्यकता और जो अलग-अलग प्रांत थे वहाँ की आवश्यकता और संसाधनों की उपलब्धता के साथ धुन में रोमनस्क कला के विकास के कारण यह विशाल विविधता विकसित हुई। ठीक है, जो जो अलग-अलग प्रांतों की आवश्यकता थी, उनके जो संसाधन थे, है ना, एक साधन, उनकी आवश्यकता के कारण वहाँ पे रोमनस्क कला के विकास हुई, है ना, और एक बड़ी विविधता उसमें विकसित हुई। ठीक, आगे देखते हैं। इटली में फिफ्टीन सेंचुरी में जो पुनरुत्थान आरंभ हुआ था, है ना, जो हम पढ़ेंगे और जिनने वेस्टर्न वगैरह थोड़ा बहुत भी पढ़ा है तो आपको याद होगा कि पंद्रहवीं शती के सामने आगे पुनरुत्थान आएगा, है ना। तो जो हुआ वास्तव में जो फ्रांस है, फ्रांस में ग्यारहवीं शती मतलब यही जो रोमनस्क पीरियड है उसी में ही रेनेसेंस आरंभ हो गया था। दैट मीन्स पुनरुत्थान आरंभ हो गया था। कैसे? देखिए कैसे, क्यों ऐसा बोल रहे हैं ये लोग, मतलब वास्तव में ऐसा बोलते नहीं है, बट हम ये समझते हैं कि रोमनस्क के टाइम भी एक तरह का पुनरुत्थान हुआ था ऐसा। ठीक, कैसे? प्राचीन और नष्ट सभ्यता का आधार लेकर ईसाई धर्म की शिक्षा से बर्बर लोगों ने अपनी, मतलब जो प्राचीन और नष्ट सभ्यता हो गई थी उसको आधार लेकर ईसाई धर्म की जो शिक्षा उनने मतलब अब मिडिवल पीरियड में पाई, शिक्षा से बर्बर होकर लोगों ने अपने जातिगत अलंकरणों के योग से ही बाइजेंटाइन कला का निर्माण किया था। ठीक है, नो डाउट।
पर वे शैली तत्व को न समझ सके, ठीक है। इन्हीं सब चीज़ों को इनने ऐड करके मीन्स ईसाई धर्म के लिए और इसी के लिए बाइजेंटाइन कला का वो किया था, हम देख चुके, लेकिन इसमें एक शैली, एक स्टाइल डेवलप वो नहीं कर सके। इलेवेंथ सेंचुरी में जब सहसा परिवर्तन हुआ, एक चेंज हुआ, एक स्टाइल डेवलप हुआ एक तरह से, भवनों में एकता और व्यवस्था आई। जो भी भवन है, जो आर्किटेक्चर हम कर रहे हैं, उसमें एक एकता, यूनिटी और एक अरेंजमेंट सा आया, जबकि पहले ऐसा कुछ इतना फिक्स्ड नहीं था। व्यवस्था आई, भवनों के प्रमुख स्थानों में अलंकरण हुए, इसका काम पुनः आरंभ हुआ। मीन्स भवनों के जो कई स्थान पे अलग-अलग अलंकरण हुए, ये काम यहाँ पे चालू हुआ। प्रकृति का विश्लेषण करके नियम बनाए गए। प्रायः प्राचीन पैग मिथक, ईसाई दृश्यों, यूनानी कथानकों आदि के साथ बार्बरों के अलंकरण, बाइजेंटाइन, सासनी, असुर तथा सुमेरियन पशु आकृति एवं प्रतीकों का भी प्रयोग हुआ। अब ये सब चीज़ें रोमनस्क में हुई। कैसे? मीन्स एक तरह से पुराना और अभी को समावेश करके एज अ स्टाइल प्रोड्यूस किया, एक शैलीगत रूप से प्रस्तुत किया, उसी को हम रोमनस्क कला बोलते हैं, ठीक है। रोमनस्क नाम ही इसी तरह का है कि वो जो पहले की कुछ चीज़ें नष्ट भी हो गई थी, उन सब चीज़ों को ऐड करके, जैसे देखिए आप देखिए ईसाई दृश्य बोल रहे हैं, यूना यूनानी के जो कथानायक हो रहे हैं, उनमें एक अलग सा अलंकरण करके, है ना, सुमेरियन पशु आकृति अब मेसोपोटामिया के समय की है, है ना, ये सब चीज़ों का भी यूज़ हमको रोमनस्क में दिखा गया है, ठीक है। इस प्रकार पूर्व और पश्चिम, पुरातन और नवीन का समन्वय हुआ। मीन्स आप वही देखो, सीधी सी बात है, पूर्व और पश्चिम, ईस्ट और वेस्ट, और जो भी तरफ का है उनका एरिया, यूरोप का पूर्व और पश्चिम है ना, उस एरिया में जोड़ के और जो पुराना था और जो अभी नया है, उन सब चीज़ों का एक कॉम्बिनेशन जो है वो रोमनस्क में हुआ, ठीक है। पहले जो कुछ अगर कहीं रोमन में, ग्रीक में कुछ स्टाइल डेवलप भी हुआ था, तो हमने, मैंने आपको पहले बताया था, आपको याद होगा तो ये हमारी कहानी है कि मेडिवल पीरियड के समय ये सब चीज़ें थोड़े से स्टाइल पे कम ध्यान दे के सिर्फ वो लोग सब्जेक्ट्स और इन पे ध्यान दे रहे थे, लेकिन जो रोमनस्क पीरियड है वो इन दोनों का कॉम्बिनेशन था आम भाषा में। मतलब ये सब चीज़ें मैं क्यों बता दी हूँ ताकि आप लोग याद रख सकें बस, है ना, कि दोनों का कॉम्बिनेशन हो गया था। मीन्स आज आप वो आपकी धार्मिक चीज़ों को भी बढ़ावा दे रहे हैं, वो उसको उसका वो काम भी कर रहे हैं, सब्जेक्ट लोगों तक प्रचार भी कर रहे हैं, प्लस वो अपना जो पुराना स्टाइल है उसको भी डेवलप कर रहे हैं। और दैट्स वाई क्यों कहा था ये कि इटली में ये पहले ही रेनेसेंस हो गया था, इसलिए कहा था, ठीक। आगे देखते हैं क्या बोल रहे हैं भैया।
हम्म, ये हो गया। अच्छा, भव्य कल्पना मीन्स बहुत अच्छी इमेजिनेशन, साधनों की विविधता मीन्स जो भी साधन है उसमें विविधता हो गई, मतलब एक ब्रॉडनेस आ गई, और अभिव्यंजना की श्रेष्ठता इस कला की प्रमुख विशेषताएं थी। क्या क्या था? कल्पना, बहुत अच्छी कल्पना शक्ति, साधन भी बहुत अच्छे पूर्ण थे, तभी उसमें सब कुछ हो पा रहा है, उसमें स्टाइल भी हो रहा है, उसमें आपका एक एक्सप्रेशन भी हो रहा है, सब कुछ हो रहा है। तो ये और अभिव्यंजना, जो एक अभिव्यंजन करते हैं, एक एक्सप्रेस करते हैं, वो श्रेष्ठता इस कला की प्रमुख विशेषता है। शक्ति और प्रभावशीलता होते हुए भी, है ना, जो शक्ति है, पावर और प्रभावशीलता एक तरह से जो आपको मतलब प्रभावित कर रही है, होते हुए भी इसमें बहुत सरलता है। हम क्या बोलेंगे कि हाँ इतनी सारी चीज़ें तो एक बहुत एक्सप्रेसिव होगा, है ना। जब बरोक पीरियड का याद करें तो एक उसमें एक सरलता नहीं होके और बड़ा राजसी युग है बोलते हैं, काम बहुत डिटेल्ड है और अच्छा है, ऐसा बोलते हैं ना, बरोक की बात कर रही हूँ। लेकिन इसमें रोमनस में भी आप बोल रहे हो कि हाँ स्टाइल है, अच्छा काम है, धार्मिक और अलग अलग पशु आकृति, पुरानी आकृतियाँ, उन सब का समन्वय है, बहुत चीज़ें। लेकिन फिर भी इतना सब कुछ तामझाम होते हुए भी, एक तरह से पूरा प्रॉपर साधन होते हुए भी, जिसको हम एज अ रिच वो बोल सकते हैं, होते हुए भी एक सरलता है, एक सिंप्लिसिटी इस आर्ट में है। इस कला का सृजन धार्मिक चिंतन के लक्ष्य में हुआ है, है ना। धार्मिक चिंतन के लक्ष्य में तो हुआ ही है वो, जैसे ईसाई, क्योंकि मेडिवल पीरियड चल रहा है, इसकी चरम परिणति आगे चलकर गौथिक शैली में हुई। जो उसकी एक चरम परिणति थी, एक मीन्स हम बोलेंगे एक आउटलाइन थी, है ना, वो आगे चल के किस में आई, गोथिक, जो हम अगला पीरियड पढ़ेंगे वो उसमें वो डेवलप हो गई। ऑब्वियसली उस चीज़ को एक अलग नया हट के नहीं, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करके गोथिक आगे ही उसका डेवलपमेंट हुआ। जैसे ancient christian art में आगे एक्सेप्ट हुआ तो वो बाइजेंटाइन हुआ था, है ना। इस तरह से जो हम आगे चले थे उसी प्रकार से दोस्तों रोमनस को भी जब ये सब अभी बता रहे हैं कि आगे जब उसकी चरम परिणति हुई, बड़ी हुई, वो आगे गई, बड़ी एक तरह से उसका डेवलपमेंट हुआ, तो वो कहाँ पे गई, वो गोथिक शैली के नाम से हुई, जो कि अपने आप में यूरोपियन आर्ट में एक बहुत बड़ी शैली जानी जाती है। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं तो देखिए जिस तरह से सभी हमने उसमें देखा है, सभी पीरियड्स को हम ऐसे ही पढ़ रहे हैं, उसका काम को हम हाईलाइट करते हैं। तो सबसे पहले हमारा टर्न आ गया फिर वही वास्तुकला का। तो क्या है देखते हैं, सॉरी, हम्म, चूंकि रोमनस्क कला विभिन्न क्षेत्रों में आगे बढ़ती है, इसलिए इसे इस बात से नहीं जोड़ा जा सकता है कि इसका जन्म कैसे और कहाँ हुआ। ठीक है, अलग-अलग उसमें हुआ। वैसे हमने क्या बोला था कि हाँ ग्यारहवीं बारहवीं शती के समय ये आया, उस पर हुआ। लेकिन इसका जन्म कहाँ, कैसे हुआ, ये हम नहीं बोल सकते। क्यों? क्योंकि अलग अलग क्षेत्रों में बनी, कैसे बनी? क्योंकि हमने बोला था जब रोमन साम्राज्य का पतन हुआ तो अलग अलग जो लोग डिस्ट्रीब्यूट हो गए, उनने फिर उनने अपने अपने लेवल पे इसको इसकी रचना करी। तो हम ये नहीं कह सकते कि कब, कैसे, कहाँ हुई, लेकिन हज़ार ईस्वी, वही जो इलेवेंथ सेंचुरी के दौरान, सॉरी, हज़ार ईस्वी हज़ार ईस्वी के दौरान इटली, जर्मनी, स्पेन, इंग्लैंड और विशेष रूप से फ्रांस में इमारतों का निर्माण भरपूर मिला। अब हम एकदम एग्जैक्ट टाइम जिस तरह से अदर पीरियड्स का बता रहे थे, है ना, हमने बाइजेंटाइन, हमने एंशिएंट टाइम वो सब बताया, लेकिन हम इसको एक प्रॉपर भी नहीं टाइम बोल सकते। लेकिन हम क्यों ग्यारहवीं शती मानते हैं? क्योंकि इस तरह से इतनी जगहों पे विशेषतर आर्किटेक्चर, वास्तु का निर्माण मिला गया है। रोमनस आर्किटेक्ट जो बोलेंगे मूर्तिकार, वास्तुकार, सॉरी वास्तुकार ने संरचनाओं के निर्माण के लिए प्राचीन ईसाई चर्च की मूल योजना में कुछ बदलाव किया। अब देखो, आप ऐसी चीज़ होती है, अगर कुछ चीज़ धर्म से रिलेटेड, धर्म से रिलेटेड है, तो हम आज भी देखते हैं कि हम उस चीज़ को सीधे पलट पलट नहीं कर सकते, है ना, अपने अनुसार के नहीं नहीं ये सब चीज़ें बंद करो, अब तो हम ऐसा करेंगे, नहीं कर सकते, ठीक है। वैसे ही ग्यारहवीं शती जो हम बोल रहे हैं, हज़ार ईसा पूर्व से पहले तक ईसाई धर्म अच्छे से डेवलप हो गया था। उनने एक प्रॉपर स्टाइल बना लिया था चर्च का, ऐसे बनाना है, यहाँ पे बेसिलिका, यहाँ पे आपका वो कैथेड्रा होगा, यहाँ पे एप्स होगी, इस तरह से अलग अलग चीज़ें उनने डिस्क्राइब डिस्क्राइब कर रही है, जिसका हम लोगों ने पूरा क्रॉस सेक्शन, पूरा प्लान समझ चुके हैं कि इसी तरह से ऐसे होता है। यहाँ पे ओपन पोर्च होता है, वो सब चीज़ें अलग अलग जो देखिए, इस तरह पे मोजाइक बनेंगे, ऐसे ऊपर एप्स बनेगी, ये सब चीज़ें देखिए, ठीक। तो ये उनका एक प्लान होता था। तो अब हम बोलेंगे कि नहीं भैया, ऐसा ये सब तोड़ ताड़ के बिल्कुल अब तो हम कुछ नहीं करेंगे, कोई मेन बीच का पोर्शन नहीं बनाएंगे, बीच के पोर्शन में जीसस क्राइस्ट के क्रॉस रख देंगे, ये सब चीज़ें अगर हम अपने हिसाब से वो लोग करते तो क्या ये सही होता? नहीं होता, गलत हो जाता एकदम, मतलब फिर तो उनकी शैली पनपने से पहले ही ख़त्म हो जाती। तो इनने क्या किया, मैं ये चीज़ एक्स्ट्रा बातें करने लग जाती हूँ थोड़ी, तो वो क्यों कहानी सुना रही थी, क्योंकि अगर वो लोग सब कुछ चेंज कर देते तो ऐसा नहीं होता, है ना। मैं बोल रही हूँ वो एक पुनरुत्थान है मीन्स, लेकिन वो एक कॉम्बिनेशन है, ठीक, कॉम्बिनेशन है, नया पुराने का कॉम्बिनेशन है romanesque art. तभी तो जो नई चीज़ है उसमें भी कोई एकदम चेंज नहीं है, बल्कि क्या है, बदलाव। क्या है, बदलाव। तो जो ईसाई धर्म, प्राचीन ईसाई धर्म में जो चर्च उस तरह से बने थे, उसमें उन लोगों ने बेसिक्स बदलाव करके आगे यही वास्तुकला में लेके आए।
आधुनिक डिज़ाइन में पुराना बेस वही था, प्लान वही था, लेकिन उसको डिज़ाइनिंग कैसी मॉडर्न टाइप से दे दी, है ना। ये चीज़ है। मुख्य किनारे पर समकोण पर दोनों ओर स्थित दीर्घाओं को थोड़ा-थोड़ा बढ़ाया गया। ये आप इसमें देखिए, ये है ना, जो मुख्य, ये मुख्य द्वार नहीं है वैसे, पर दो थोड़ा-थोड़ा उनको बढ़ा दिया गया। जो इमारत का गोलाकार हिस्सा यानी एप्स चौड़ा होने लगा, जो एप्स मेन सेंटर का रहता है वो थोड़ा सा चौड़ा होने लगा उनका, क्योंकि एक बड़े क्षेत्र को भजन गाने की जरूरत थी। लेकिन क्यों? क्योंकि ये एक मीन्स जो आप प्रयास करते हैं उसके लिए एक बड़ा क्षेत्र चाहिए रहता था, इसलिए जो ये एप्स पोर्शन है ये पोर्शन को भी बड़ा बताने लगा। ये एक बड़ा सेंटर चाहिए था उनको काय के लिए, प्रयास करने के लिए, जो इन जनरली आज चर्च में होता है, आप लोग देखते भी होंगे। ठीक, अब क्या है भाई, तो फ्रांस में बने सेंट मार्टिन चर्च में एक अलग तरह का बदलाव दिया गया। ये सेंट मार्टिन चर्च है, कहाँ पे है ये? फ्रांस में, रोमनस्क पीरियड के टाइम का है। आ, बदलाव किया गया। एप्स के चारों ओर, जो एप्स है उसके चारों ओर एक परिधि पथ बनाया गया था और बाहरी दीवारों से जुड़कर दोनों ओर लंबे चैपल या चर्च बनाए गए थे। ये जो एप्स है, ठीक है, इसके चारों ओर एप्स के, सॉरी, हाँ, एप्स के चारों ओर एक परिधि पथ, मतलब एक तरह से एक ऐसा रास्ता बनाया गया था और बाहरी दीवारों से उसको जोड़ दिया था, एक लंबे चैपल और चर्च उसमें बना दिए थे। ठीक है, इसके अलावा क्या था, विभिन्न प्रकार के पत्थरों का उपयोग निर्माण के लिए यहाँ किया गया। रोमनस्क आज इसी वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे अलग-अलग निर्माण के लिए अलग-अलग तरह के पत्थरों का यूज़ किया गया। भवन के डिज़ाइन में एक भजन क्या लिखा है ये, हाँ हाँ, एक किस्म लाकर गैर स्थिरता के कारण लकड़ी की छतों को बाहर निकालना, मतलब एक लकड़ी की छतों को बाहर निकाल के लगाते थे। बाइजेंटाइन वास्तुकला की तर्ज पर, जो बाइजेंटाइन की वास्तुकला आर्किटेक्चर पढ़ा था उसी के फॉर्म पर डिजाइन की गई, है ना। छत जैसे विभिन्न तंबू का उपयोग किया गया। छत ऐसी बनाई गई जैसे एक अलग-अलग तंबू का उपयोग किया गया। ये देखिए दोस्तों, ये जो है एक बेसिक डिज़ाइन है रोमनस्क का। इस प्रकार से जो आपको ये मिलेगा, एक बड़ा और ये छोटा, ये चीज़ें रोमनस्क की बेसिक स्टाइल है। ठीक है, हम पढ़ रहे हैं आगे, पर आप थोड़ा सा उसको ध्यान दे देना।
ठीक है। हम्म। आगे। कभी कभी बाइजेंटाइन शैली के गुंबदों का भी उपयोग करना गया, लेकिन ऐसा तंबू जैसा जो दिख रहा है आपको, वो इस तरह से बनाने का उपयोग कब हुआ? ये चीज़ रोमनस्क में आ गई चेंज, है ना। बाइजेंटाइन को जो गुंबद है वो भी कहीं कहीं यूज़ किए गए। उनका विचार न केवल एक लंबे समय तक चलने का चर्च का निर्माण करना था रोमनस्क वालों का, बल्कि इसे विशाल और विशाल बनाना था, बड़ा से बड़ा बनाए। इसलिए वो ऐसे क्या करते थे, देखो ये बीच का गेट बना के उसके आगे ये ऐसा बड़ा बड़ा के जोड़ देते थे, इसलिए करते थे। इस चरण को वास्तुकला का शास्त्रीय युग माना जाता था। ये प्रयोग तेरहवीं शताब्दी ईसा, है ना, गोथिक के निश्चित और ठोस रूपों में विकसित हुई। ये जो आगे प्रयोग है ये इसके ठोस उस चीज़ में विकसित हुई। वो गोथिक को हम लोग बहुत डिटेल से अच्छा से पढ़ेंगे कि उसमें बहुत चेंजेस आए, वास्तुकला भी, और उसमें अच्छा सा काम हुआ है। लेकिन अभी जो इसका रोमनस का बेसिक है वो देख रहे हैं। रोमनस वास्तुकला की एक और विशिष्ट विशेषता गोलाकार मेहराब थी। ये जो मेहराब आपको दिख रही है ये उनकी विशिष्ट यूज वो थी, हर कहीं दिखेगी, बहुत जगह दिखेगी, ठीक। इस वास्तुकला के दरवाजों और खिड़कियों में चर्च की महत्वपूर्ण भूमिका होती थी, ठीक है, जो इसकी दरवाजों खिड़कियों की बहुत भूमिका होती थी, जो भगवान का आराध्य है और भक्तों के लिए पूजा का स्थान है। धार्मिक उपासकों और अनुयायियों की ईमानदारी से स्वागत करने के लिए बड़े दरवाजे होना आवश्यक था, ठीक है। जो हम लोग हम देख रहे हैं, मतलब एक तरह से ऐसी बात है ये कि वेलकमिंग के लिए बड़े अच्छा ह्यूज गेट की आवश्यकता थी। इसलिए गोल स्तंभ पर आधार वाले गोल खंभे द्वारा समर्थित एक द्वार दीवार में परिकृत मेहराब के साथ बनाया गया था। इस तरह से ये अलग-अलग देखो आप देख रहे हैं, इधर भी मेहराबें हैं और उसको एक ऐसा बड़ा सा बड़ी सी मेहराब इस तरह से ये एंट्रेंस यहाँ का बनाया जाता था, ठीक है। दरवाजे का हर आर्क दरवाजे की चौड़ाई और ऊंचाई बढ़ाने का काम करता था। आर्क जो है उनकी चौड़ाई ऊंचाई बढ़ाने की काम करता था। कैसे, देखिए ये वाली जो है ये अगर छोटा है तो ये इसकी चौड़ाई भी कम है और ऊंचाई भी कम है। इस प्रकार का काम किया आप देखिए, नॉर्मली ये धीरे धीरे छोटा होता जाता है। तो ये आर्क जितनी बड़ी उसका वो इतना बड़ा, चौड़ाई भी और लंबाई भी, वैसे ही ये जितनी छोटी उसका उतना छोटा। खंबे और मेहराब के संयोजन से बने इस तरह के दरवाजे को आउटसैपलेट डोर, सॉरी आउटसेपलेट डोर कहा जाता था। ये सॉरी स्प्लेट डोर, आउट स्लिप नहीं, स्प्लेट डोर। अब मेरे को हिंदी में इसका नहीं पता था, लेकिन इनको जो इस तरह का डोर है उसको क्या बोलते हैं, स्प्लेट डोर। कैसे आ, ये आर्क एक बहुत बड़े और भव्य दिखते हैं। कैसे दिखते हैं देखिए, इसमें ये बहुत सारी मेहराबें आपको दिखेगी, एक दो तीन चार ऐसे करके एक विशाल गेट की तरह या विशाल इस तरह के आर्किटेक्चर की तरह ये दिखता था। काय में? रोमन वास्तुकला में ये दिखता था। ठीक, ये तो हो गया आपका गेट की बात। अब क्या है, खिड़कियां भी जैसे दरवाजे मेहराब के साथ बना दिए थे, इस तरह के जैसे दरवाजे बनाए थे वैसे ही खिड़कियां भी मेहराब के साथ बनाई थी। इसके अलावा दीर्घाओं के पास की खिड़कियां को जोड़ा गया था। दैट मीन्स ये जो खिड़कियां हैं इनको भी आपने कैसे जोड़ा हुआ बनाया गया, वो जोड़ा गया था। खिड़की के केंद्र में एक छोटा गोला खंबा जो कि अतिशयोक्ति और आधार है, खिड़की के दोनों ओर के छोटे छोटे मेहराबों के ऊपर एक साथ आते हैं और एक बिंदु पर मिलते हैं। जो एक छोटा गोला होता है उसके ऊपर वो, इन विंडो को क्या बोलते हैं, ट्विन विंडो कहते हैं। ये जो है ये ट्विन विंडो है, देखो आप लोग इसको जो है क्या कहते हैं, ट्विन विंडो। आगे अग्रभाग की दीवारों पर, जो आगे की भाग की दीवार थी उस पे, वो तो आपने ट्विन मतलब हर चीज़ यहाँ पे मेहराब पे है, है ना मोस्टली। अब ये जो आगे की दीवार थी उसमें एक बड़ी गोल खंबे वाली खिड़की का निर्माण किया गया, बड़ी गोल खंबे वाली खिड़की का निर्माण किया गया जिसे ट्रैसरी के से सजाया गया, है ना। यह गठित खिड़कियों के हिस्से जो गुलाब की पंखुड़ियां या पहियों के प्रवक्ता की तरह दिखते हैं। दीवारों को बंद मेहराबों से सजाया गया था जिन्हें ब्लाइंड आर्केड्स कहते हैं। ये जो है ये ब्लाइंड आर्केड्स है। किस तरह से, क्योंकि दीवार है इसके अंदर कोई एंट्रेंस नहीं है, लेकिन फिर भी इसको किससे, मेहराबों से सजाया गया था। अलग अलग गोल खंबे वाली खिड़कियों इस तरह से निर्माण किया और उस पर एक प्रॉपर आर्क्स बनाई गई। तो ये वाली जो चीज़ थी ये भी कहाँ पे हमें मिली है, रोमनस में देखने को मिली है। रोमनस युग के दौरान जो घंटी वाला टावर, जिसे हमको बेलफ्रीज हमने पढ़ी थी, वो उसके लिए बोल रहे हैं। तो जो घंटी वाले टावर हैं वो चर्च का प्रतीक थे, है ना। ये इस तरह का ही प्रॉपर मुझे समझ तो नहीं आया, पर ऐसे एक तरह से बेलफ्रीज बोलेंगे, वो घंटियों के लिए वो भी चीज़ें ज़रूरी थी। इटली में घंटी वाले टावर चर्च की निकटता में बनाए गए थे। इटली में जो थे बेलफ्री चर्च के पास ही बनाई गई थी, लेकिन स्वतंत्र संरचना के रूप में, जबकि अन्य स्थानों पर यह चर्च में शामिल थे। आ, अधिक बार चर्च के अग्रभाग में, मतलब जो आगे के भाग को दोनों तरफ टावरों के साथ सुशोभित किया जाता था। कैसे, देखिए ये मैंने घंटी का ही वो बताया, लेकिन कितनी बार ऐसा किया जाता था। मान लीजिए ये चर्च है तो उसके दोनों पार्ट पे ऊपर ऐसे इस तरह की बेलफ्रीज बनाई जाती थी जहाँ पे बेल रखी रहती थी। कितनी बार ऐसा, किसमें, रोमनस्क में।
अब ये क्या है, तो कुछ प्रमुख आर्किटेक्ट हैं उनको देखते हैं। लोम्बार्ड पोर्क कहीं भी आ जाए, अरेंज करने को आया, किस भी आया, लोम्बार्ड पोर्क की शुरुआत कहाँ से हुई थी, कहाँ पे मिली थी वो, तो रोमनस्क का है वो, ठीक। मुख्य दरवाजे पर सामने का पोर्च इतालवी वस्तुओं की एक उल्लेखनीय विशेषता थी। मुख्य दरबार दरबार पे जो सामने का पोर्च होता है वो यहाँ की एक मुख्य विशेषता थी। थी। मुख्य दरवाजे के दोनों ओर नींव होगी। इन बैठे हुए शेर की मूर्तियां और उन उनकी पीठ पर दो छोटे गोल खंभे खड़े थे। देखिए जो ये है यहाँ पे बोल रहे हैं कि ये जो स्थान है इधर बहुत छोटा सा दिख रहा है, लेकिन ये जो पिलर्स हैं उसमें सिंह की जो दो मूर्तियां हैं, है ना, देखेंगे इसका बड़ा मैंने लिया है क्या नहीं लिया है, चलो तो ये आप देखना थोड़ा सा सर्च करके, तो उसमें सिंह की आपको जो है दो मूर्तियां दिखेगी, माना जाता है वहाँ पे वो नींव होगी। इन पर जो शेर की मूर्तियां हैं उनकी ही पीठ पर दो छोटे और गोल खंबे ये खड़े हैं, ये जो छोटे गोल खंबे दिख रहे हैं वो उनकी पीठ पे खड़े हैं, जो पोर्च की छत को संतुलित करते हैं, एक बैलेंस प्रोवाइड करते हैं पूरे पोर्च की छत को। यह लोम्बार्ड पोर्च के रूप में जाना जाता है। अब सैन मिनिटो इन फ्रांस, फ्रांस में सैन मिनिटो क्या है, तो टस्कनी में, टस्कनी फ्रांस की टस्कनी में है ना, टस्कनी में सादे चर्च के अग्रभाग का समा, सामना काले और सफ़ेद संगमरमर की जड़ से किया गया था। ये एक सादा चर्च है लेकिन ये ब्लैक एंड वाइट मार्बल से बना गया है। जैसे कि चर्च पर देखा गया फ्लोरेंस में सेंट मिनिटो की, है ना, ये चर्च आपने देखा, इसमें क्या है, ब्लैक एंड वाइट मार्बल से बना गया है पूरा आगे का पोर्शन, ये आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। मोस्टली इनका डिज़ाइन इसी प्रकार का होता है, देख लीजिए बहुत अच्छे से ऐसे वो बनाया गया है इन्हें। अगला क्या है, Saint Michael church at Hildesheim Germany. Germany के हिल्डेसहाइम में सेंट माइकल चर्च था, कितना सुंदर देखिए, उसमें इसी में भी है कुछ बेलफ्रीज और कुछ चर्च का मेन पोर्शन। जर्मन विशेषताओं वाला Romanesque church Saint Michael church है, है ना। जर्मन विशेषता मतलब इसकी विशेषताएं जर्मन वास्तुकला पे होती है और इसको क्या बोलते हैं, सेंट माइकल चर्च कहा जाता है। इसके पूर्वी और पश्चिमी किनारों पर अर्धवृत्त है, है ना, पूर्वी और पश्चिमी किनारों पर अर्धवृत्त है। आमतौर पर चर्च का मुख्य द्वार पश्चिम में होता है, मीन्स वेस्ट में, लेकिन इस चर्च के उत्तरी गलियारों में छोर पर दो प्रवेश द्वार हैं। मोस्टली सब जगह वेस्ट में होता है, दो साइड है, वेस्ट में होता है मोस्टली सब जगह एंट्रेंस, लेकिन यहाँ पे कहाँ है, यहाँ पे ईस्ट में है, ईस्ट में ऐसे दो दरवाजे हैं। ठीक, आगे देखें।
Saint Trophime church at Arles, ये नाम आप बहुत अच्छे से याद रखना कि याद रहते हैं रोमनस के टाइम का। देखिए इसका भी डिज़ाइन ऐसा ही है, यहाँ पे भी इस तरह का ये आपको दिखेगा, है ना, पूरा। तो क्या है, इसके छोटे छोटे दरवाजे हैं जिन्हें, ये दरवाज़ा देख लो, जिन्हें मूर्तियों से सजाया गया है। यहाँ पे जो है देखो आप, ये सब मूर्तियां हैं, ठीक है, कितनी प्यारी, तो ये सबसे इनको सजाया गया है। ईसाई अनुयायियों के बीच पवित्र स्थलों पर जाने की प्रथा शुरू हुई। इसमें जो है इस युग में मीन्स वहाँ पे जो ईसाई अनुयायी होते हैं, जो उनके मतलब फॉलोअर्स होते हैं, उनके बीच में एक पवित्र स्थानों पे जाने की प्रथाएं चालू हुई। जैसे एक तरह से तीर्थ स्थल बोले, उस पे जाने की प्रथा इस समय चालू हुई थी। सेंट सॉरी कॉम्पोस्टेला रोम में, रोम में जो सेंट कॉम्पोस्टेला है, यह उन दिनों में पवित्र रूप से महत्वपूर्ण माना जाता था, उन दिनों में जहां आदेश में कि तीर्थ यात्रा अपनी यात्री अपनी तीर्थ यात्रा के दौरान आराम कर सकते हैं। इस जगह पे वो इस तरह को यूज़ करते थे। आराम और उपयोगिता वाले मठ उनकी यात्रा के दौरान बनाए गए थे। ये जो है वो उस तरह एक प्रकार का मठ है कि उनको आप उनको रेस्ट के लिए आप दे सको, वो वाली चीज़ थी। बड़ी संख्या में तीर्थ यात्रियों के स्वागत के लिए बड़े विस्तार के साथ चर्च यहाँ पे ये बनाए गए थे। ठीक, Saint Bernin basilica at Toulouse France, ये जो है सेंट बर्निन की बेसिलिका है, ये भी इसी प्रकार से जो सेंट कॉम्पोस्टेला है वैसे ही फ्रांस में टाउसोल, ये भी वही एक तरह से जो मठ है उन लोग उन चीज़ के लिए बने गए थे, है ना, उन लोगों के लिए, उनके रेस्ट के लिए हाउस ये बने गए थे। आप नाम याद रखिए, Saint Etienne at Caen France, Saint Etienne Caen में फ्रांस में थे। इसे विलियम ने विजेता और उनकी पत्नी मटिल्डा द्वारा बनाया गया था। किससे? इनके इससे बनाया गया था। इसमें दो बेल टावर हैं। ये जो मैंने आपको बोला था, देखिए ये मेन चर्च है, चर्च एरिया है, बट ये जो ऊपर है ये क्या है, ये आपके बेल टावर्स हैं और उसमें ये चर्च है। ये डिज़ाइन है, कहाँ का है ये? कायन में, सेंट एटीने है ना, कायन फ्रांस में। ठीक, आगे देखें दोस्तों, कुछ भी चीज़ पूछनी होती है आपको अगर कुछ ऐसा, तो बहुत लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में बोलते हैं number, contact number and all, तो उसके लिए ज़रूरत नहीं है, आप लोग इससे भी मेरे से जुड़ सकते हैं। ठीक, अब हम लोगों ने वास्तुकला पढ़ ली, मूर्तिकला और चित्रकला जो भी है वो भी सब इसी वीडियो में कंप्लीट करेंगे, क्योंकि बहुत टाइम में वीडियो दिया है तो अब ज़्यादा आप लोग को रोक के नहीं रखेंगे। ठीक है, तो मूर्तिकला पढ़ते हैं। क्या थी भाई मूर्तिकला? तो इस युग में मूर्तियों निर्मित वास्तुकला को सजाने के लिए उपयोग की जाती थी। वास्तुकला बहुत सुंदर थी, हम लोग अभी पहले उसमें भी देख चुके हैं कि कैसे गेट के पे ही मूर्तियों का सजावन, तो यही चीज़ है, मूर्तियाँ वास्तुकला को सजाने में इस युग में काम आती थी।
चर्च के दरवाजों में सटा हुआ स्थान बहुत चौड़ा था, बीच में एक स्तंभ था। इस स्तंभ के सामने प्रमुख लोगों की मूर्तियों को रखा गया था। ठीक, मेहराबों, उत्सवों और स्तंभ की राजधानियों को सजावटी मूर्तियों के साथ, जो स्तंभ की राजधानियां मतलब कैपिटल्स, वो ट्रांसलेशन में वो हो जाता है। तो जो भी अलग अलग स्तंभ हैं उनके कैपिटल्स को भी आप सजावटी मूर्तियों के साथ डिजाइन किया गया था रिलीफ्स फॉर्म में। ठीक है, इन सजावटी मूर्तियों के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? ईसाई धर्म की धार्मिक विचारधाराओं को फैलाना। सभी का उद्देश्य वही था भाई। उन दिनों मुद्रण की कला उभर नहीं पाई थी, दैट मीन्स प्रिंटिंग की कला उभर नहीं पाई थी, और अधिकांश भक्त वर्ग अशिक्षित थे, इसलिए धार्मिक कला कल्पना और स्पष्टता के साथ गढ़ी गई है। मैं आपको कथाएं जो है, आपको मैं ये चीज़ एंशिएंट टाइम से ही बताई गई हूँ। क्यों, क्या बताया कि उस समय कोई प्रिंटिंग वगैरह, कोई लैंग्वेजेस नहीं थी, ज़्यादा लोग इलिटरेट थे, अशिक्षित थे, और तो इसलिए बहुत सारी कहानियाँ बोली, धार्मिक कथाएं बोली, वो कल्पना और स्पष्टता के साथ गढ़ी गई थी। मीन्स ड्राइंग हो, मूर्ति हो, आर्किटेक्चर हो, उसमें ये बताई गई थी। मूर्तिकला का रूप राहत मीन्स जो रिलीफ फॉर्म बोलेंगे, शैलीगत और पारंपरिक था। मीन्स शैली तो थी सही, मैं आपको बता रही हूँ रोमनस्क में, और पारंपरिक था जो पूरी की सजा सजावटी योजना के अनुरूप था। इन धार्मिक मूर्तियों की अभिव्यक्ति में, जो ये धार्मिक मूर्तियां हैं उनकी अभिव्यक्ति में विचारशीलता और प्रतीकवाद को देखा जा सकता है। विचारशीलता मीन्स जो उनका विचार है, सेकेंडली सिंबोलिज्म, ये सब चीज़ें आप उसको उसमें देख सकते हैं। उदाहरण के लिए पवित्रता की भावना व्यक्त करने के लिए एक प्रभामंडल दिखाया गया था, या भगवान के अस्तित्व को प्रस्तुत करने के लिए एक क्रॉस को उकेरा गया था। ठीक है, यही चीज़ आप समझिए किस चीज़ में हम सिंबोलिज्म और विचारधारा बोल रहे हैं। तो किसी भावना को व्यक्त करने के लिए प्रभामंडल दिखाया गया था, है ना। और जैसे गॉड को बताना है तो गॉड को बताने के लिए क्रॉस इज अ सिंबल, तो उस तरह से ये चीज़ों का गठन भी किया गया था। धार्मिक ग्रंथों की कहानियों को चित्रित करते समय कई बार विवरणों को गढ़ना कठिन था। मीन्स जब आप उस चीज़ को समझा रहे हैं तो बहुत बार चीज़ों को गढ़ना बताना कठिन था। ऐसा तब है जब उन्होंने प्रतीकों का इस्तेमाल किया। जब ऑब्वियसली आप जब किसी सिंबॉलिज्म में काम करते हैं, हम आर्टिस्ट लोग हैं, हम लोग समझते हैं कि हाँ उसके लिए काम करना भी बहुत कोई आसान नहीं है। माना कि भाई बहुत छोटी सी चीज़ बनानी रहती है, लेकिन उसके पीछे जो थॉट प्रोसेस होता है वो बहुत टफ होता है, और इसलिए वो भी ईजी नहीं था। उदाहरण के लिए क्या है कि भाई पानी का सुझाव देने के लिए उन्होंने सॉरी ऐसा तब है जब उन्होंने प्रतीकों का इस्तेमाल किया तो बहुत टफ हो गया था वो भी गणना। कैसे एग्जाम्पल देखें तो पानी का सुझाव देना है तो हम एक इस तरह से सुडौल आकृति वो बना देते हैं, लाइन है, उससे हमको पानी बन जाता है। आकाश के लिए हम चक्र यूज़ करते हैं, पेड़ों और जंगल के लिए जालीदार तना या शहर और स्वर्ग के लिए स्वर्गदूत। तो ये सब चीज़ें एक एज अ सिंबल था कि जिससे हम उस चीज़ को, उसकी भावनाओं को शो कर पाते हैं, ठीक है। दरवाजे पर राहत मूर्ति कला, ये जो आपकी दरवाज़ा है, ठीक है। अब देखिए ये आपकी वो एप्स हो, वो हो गई, एप्स हो गई, हमने बताई थी ये ऐसे मेहराबें जो अलग अलग आर्क्स बनी गई, ये हो गई। तो इसके इधर को जो सजाना रहता है उसको हम मूर्तियों से डेकोरेट हुआ है वो कैसे, तो देखो दरवाजे पर राहत मूर्तिकला का सबसे अच्छा उदाहरण फ्रांस के प्रोवेंस और बरगंडी में उत्पादित है। प्रोवेंस और बरगंडी है फ्रांस में, वहाँ पे बहुत अच्छा उदाहरण है। On the portal of church of कहाँ पे, Saint Trophime at Arles in Provence. Provence में सेंट ट्रोफाइन जो चर्च है उसकी ये वो है, ठीक। उसमें लास्ट जजमेंट, ये ये जो एक सब्जेक्ट है वो क्या है, लास्ट जजमेंट, आपको पता है अंतिम निर्णय, वो वाली चीज की गई है इनने। अंतिम निर्णय चर्च की बाहर दीवार में समृद्ध नक्काशीदार पोर्टल परियोजना का प्रतिनिधित्व करता है। यह दरवाजे के दोनों किनारों पर साधे आधार से बना गया है, जिस पर स्तंभों द्वारा एक दूसरे से अलग किए गए संतों का आंकड़ा है, ठीक। तो ये आपका ये था एक कहाँ पे, प्रोविंस में। फिर इसी तरह से देखिए मूर्तियां जो है मोस्टली सब इसी में मिलेगी। बरगंडी में ऑटन ऑटून में सेंट लजारे के चर्च का पदक्रम भी अंतिम निर्णय दिखाता है। मीन्स ये भी एक तरह का लास्ट जजमेंट है। ये कहाँ पे है, बरगंडी में, ठीक। शानदार अनुपात मीन बहुत अच्छा सा प्रोपोर्शन और पूरी तरह से मानव आकृतियों की शैलीगत प्रतिनिधित्व है ना, जो चीज़ बाइजेंटाइन एंशिएंट में नहीं थी, एक मानव आकृति एक शैली की तरह से शो हो रहे थे। कभी-कभी विकृति में मानव शरीर में आ, कब क्या लिखा है, कार्बनिक प्रतिनिधित्व की तुलना में शानदार सजावटी रेखाएं रचनाएं अधिक पसंद है, ठीक। आगे लगभग 1200 ईस्वी में मॉटसे में सेंट पियरे के चर्च का पांडित्य एक उदाहरण है ना। सेंट पियरे का जो चर्च है उसका भी ये काम आप देखो, ये एक उदाहरण है, जहां पांडुलिपि, रोशनी, हाथी दांत की नक्काशी, ये सब जो है पांडुलिपि manuscripts, हाथी दांत, आइवरी।
तो लगभग 1120 ईस्वी में मैटसेक के सेंट पियरे चर्च का पांडित्य एक उदाहरण है। यहाँ पांडुलिपि रोशनी हाथी दांत की नक्काशी, हाथी दांत आइवरी से उसकी नक्काशी की गई है और धातु के काम ने मूर्तिकार को प्रभावित किया है। यह सबसे दिलचस्प मूर्तिकला व्याख्याओं में से एक है जो निर्माता के आराधना मीन्स गॉड के आराधना के रूप में है, जैसे कि एक्रोपोलिस में दर्ज किया गया है। फिर अब देख लेते हैं कि paintings क्या है, murals, manuscripts, बहुत अच्छी सी पेंटिंग की गई है, वो भी हम देख लेते हैं। रोमनस्क वॉल पेंटिंग की उत्पत्ति मीन्स जो म्यूरल है उसकी उत्पत्ति बहुत दूरस्थ है, है ना, आ, लेकिन बहुत कुछ नष्ट हो गया है, बहुत कुछ है लेकिन नष्ट हो गया है। रोमनस्क चित्रकारों के पास अपने निपटान में दीवार की विशाल सतह थी, बहुत अच्छा स्पेस था उनके पास जिसमें वे भित्ति चित्र करते थे। अब इसके आगे का मैं ट्रांसलेट करना भूल गई हूँ, तो चलिए ये एग्जाम्पल इसके कहाँ कहाँ मिले हैं, तो कहाँ कहाँ मिले हैं देखिए, इटली, इंग्लैंड, जर्मन, रेनलैंड और फ्रांस, इन पांचों जगह में रोमनस्क murals के एग्जाम्पल्स बहुत अच्छे से मिले हैं। और द मोस्ट आउटस्टैंडिंग सबसे अच्छा कहाँ पे है, तो church of Saint Martin at Worms और सेंट सेवियन पोर्टियस के पास। ये जो है ये वहीं का म्यूरल है। देखिए इस प्रकार की एक शैलीगत मैं कहूँगी फिगर्स के रूप में काम आया है यहाँ पे, और ये murals इस तरह के ये लोग बनाया करते थे। आगे देखते हैं manuscripts. Manuscripts रोमन रोमनस्क में बहुत ज़्यादा जिस तरह से हमने बाइजेंटाइन में देखा वैसे ही है। हस्तलिखित पुस्तकों में की यह डिज़ाइनिंग बाइजेंटाइन युग से के दौरान शुरू हुई थी, ठीक है, हुई थी, देख लिया था हमने। रोमनस्क अवधि के दौरान यह पश्चिमी यूरोप के ईसाई मठों में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया गया। कहाँ पे? पश्चिम वेस्टर्न यूरोप के जो मठ ईसाई हम जो अभी पहले देख लिया है हमने आर्किटेक्चर में, वहाँ पे बहुत बड़े पैमाने पे यूज़ किया गया है। साफ सुथरे हाथों से लिखी किताबें लिखना और उन्हें संदर्भ चित्रों में सजाना तब कला सृजन का पैटर्न था, ठीक है। अच्छे से लिखते थे उसको, अच्छे से कला उससे सजा देते थे, ये वहाँ का पैटर्न था। हर मठ में एक रूम होता था जिसमें वहाँ पे पांडुलिपियाँ वो लोग लिखते थे, वो इतनी महत्वपूर्ण हो गई थी। छपाई की कला पाए जाने से पहले, मतलब प्रिंटिंग की कला पाए जाने से पहले किताबें हाथों से लिखी जाती थी। कभी-कभी यह पूरी रेखा में बिना किसी आरेखन से स्पष्ट रूप से लिख दिया जाता था। लिखने में जिस कागज़ का इस्तेमाल किया गया वो ज़्यादातर राम की खाल से बना चर्मपत्र था, पार्चमेंट पेपर जिसको कहते हैं, वो बना हुआ था, वो राम की खाल से बना हुआ था। एक पंख एक कलम के रूप में कार्य करता था। लेखन स्वर्ण और चांदी की स्याही से किया जाता था।
इस काल में लेखन एक कला बन गया था, राइटिंग एक आर्ट बन गया था। इसे सुलेख मतलब कैलीग्राफी कहा जाता है और लेखक को जो कैलीग्राफिस्ट सुलेखक के रूप में जाना जाता है। प्रारंभ में सुपाठ और समानुपातिक लेटरिंग में, लेटर्स में केवल मतलब एक प्रोपोर्शनेट लेटरिंग है, उसमें केवल धार्मिक सामग्री लिखी हुई थी। हालाँकि बाद में पांडुलिपि पुस्तक को सजाने के लिए, मींस बाद में जो हम पांडुलिपि पुस्तक, मैन्युस्क्रिप्ट पुस्तक है, उसको सजाने के लिए चित्रों का भी यूज़ किया जाने लगा था। पैराग्राफ का पहले अक्षर को बहुत सुंदर से डिज़ाइनिंग एम्ब्रॉयडरी करके भी बताया जाता था। पेंटिंग या चित्र के साथ पुस्तकों को सजाने की प्रथा मध्य युग से शुरू हुई। सजावट के साथ एक पुस्तक का उत्पादन करने के लिए, मींस जो भी एक पुस्तक का उत्पादन करते थे उसके लिए चार आर्टिस्ट का ज़रूरत पड़ती थी। कैसे आ, कैसे? एक तो आप क्या बोलते हैं, एक आपका सुलेखक होता था कैलीग्राफिस्ट, दूसरा हेडलाइन पेंटर हेडलाइन पेंट करता था, तीसरा इलस्ट्रेटर जो उसको इलस्ट्रेट करता था, और एंड में जो फ्रंट पेज को डिज़ाइन करता था वो होता था फ्रंट पेज डिज़ाइनर, जिन्होंने गोल्डन पेन के साथ किताब का शीर्षक लिखा था, मीन्स जो उसका टॉपिक था वो लिखा था। बुक ऑफ केल्स और लिंडस्फर्न गस्पेल 700 ईस्वी पूर्व की पांडुलिपि पुस्तक का उत्कृष्ट उदाहरण था। 700 ईसा पूर्व में ये वाली जो बुक्स हैं देखिए, ये उनका बहुत उत्कृष्ट उदाहरण था, किस तरह से इसमें सिंबॉलिक एंड राइटिंग के साथ काम किया गया है। किताब की सजावट लिंडस्पन गॉस्पेल की तस्वीर में पहली बार मानव आकृतियों का चित्र दिखाया गया है। यहाँ पे आप जैसे देख ही लिया। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा रोमनस्क की कला। हम लोगों ने इसमें पूरा मूर्ति कला, आर्किटेक्चर और paintings वगैरह सब देख लिया है। अब जो हम लाएंगे वो गोथिक, गोथिक बड़ी शैली है, उसको एक दो वीडियो में करेंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं उम्मीद करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप शेयर कीजिए ये, ताकि जिसको भी ज़रूरत हो उनको ये प्रॉपर नोट्स मिल पाएँ। ठीक है दोस्तों, और जल्दी ही अब नया वीडियो लेके आएंगे और ऐसे ही पढ़ते रहिए, बिल्कुल अपना कॉन्फिडेंस लूज़ मत कीजिए, अच्छे रहिए, खुश रहिए, हेल्दी रहिए और पढ़ाई करते रहिए। Thank you so much.